तो आज sugam vigyan class 8 का चैप्टर चैप्टर नंबर 11 है और आज हम लोग यहाँ पे अति लघु क्वेश्चन देखेंगे, ठीक है। तो जो रीडिंग का सीरीज है वो तो अभी ख़त्म नहीं होगा चूँकि काफ़ी लंबा जा रहा है और बहुत दिन पे video आता है, तो इसके कारण से भी ये बहुत समय के बाद ख़त्म होने वाला है। तो यहाँ पे हम लोग अति लघु देख रहे हैं। वैसे अगर आपका सपोर्ट हो तो यहाँ पे बहुत जल्दी ये ख़त्म हो सकता है। तो यहाँ पे देखिए आपको लाइक कमेंट शेयर जरूर से करना है और चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना है। तो चलिए हम लोग यहाँ पे पहला नंबर क्वेश्चन देखते हैं। तो यहाँ पे बोल रहा है बल की परिभाषा दे। तो बल आपको पता है, आपको हमने बताया भी है। तो बल वह बाह्य कारक है, ठीक है, बल वह बाह्य कारक है जो किसी वस्तु की प्रारंभिक अवस्था में परिवर्तन करता है या फिर परिवर्तन करने की कोशिश करता है। जब हम लोग किसी भी चीज़ को अगर हम लोग ठेल रहे हैं, धक्का दे रहे हैं या खींच रहे हैं, ठीक है, तो उस उस तरीके से भी डिफिनेशन हो सकता है, धक धकेल या खिंचाव है, ठीक है, जो किसी वस्तु की प्रारंभिक अवस्था में परिवर्तन करता है या फिर परिवर्तन करने की कोशिश करता है, उस प्रकार से भी दे सकते हैं। तो यहाँ पे परिवर्तन करते हैं या फिर हम लोग कोशिश करते हैं, क्योंकि अगर बड़ा सा अगर कोई ऐसा वस्तु हो जिसको हम लोग मतलब कि बल से उसको हटा नहीं सकते हैं, तो हमने वहाँ बल तो लगा रहा है, ठीक है, बल तो लगाए बट वहाँ पे वो परिवर्तन नहीं हुआ, उसका कुछ भी नहीं हुआ, वो ना हिला ना डोला ना कहीं थोड़ा सा भी खिसका, ठीक है। तो इसीलिए बल तो हमने लगाया तो वो भी बल ही था, ठीक है ना, लेकिन वहाँ पे परिवर्तन नहीं हुआ, इसीलिए बोलते हैं कि बल वह बाह्य कारक है जो किसी वस्तु की प्रारंभिक अवस्था में परिवर्तन कर देता है, या छोटा होता है तो उसको हम लोग कर देते हैं, बट वो अगर बहुत बड़ा होता है तो उसमें बल तो लगाते हैं बट वो परिवर्तन नहीं होता, तो हम लोग वहाँ पे कोशिश करते हैं, ठीक है, तो यह परिवर्तन करने की कोशिश करता है, ठीक है। सो अब हम लोग 2 नंबर क्वेश्चन यहाँ पे बोला बल का ऐसा मात्रक क्या, एस आई मात्रक है। तो यहाँ पे बल का ऐसे मात्रक न्यूटन है, जिसे संक्षेप में एन से सूचित किया जाता है, ये तो इजी है। और यहाँ पे तीसरा नंबर में बोल रहा है कि विज्ञान की भाषा में धक्का देने और खींचने को क्या कहते हैं, और संकेत में सब कुछ आपको दिया हुआ है। मैं बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन है जिसको संकेत में दिया हुआ वही आपका आंसर होगा, ठीक है। तो बस आपको थोड़ा सा मिलाकर लिखना होगा, अपकर्षण और अभिकर्षण बोलेंगे, ठीक है, धक्का को और खिंचाव को, धक्का को अपकर्षण और खिंचाव को अभिकर्षण। तो विज्ञान की भाषा में धक्का देने को अपकर्षण, ओके, और तथा खींचने को अभिकर्षण कहा जाता है, ये विज्ञान की भाषा में हमने पढ़ा भी है, ठीक है। चौथा है बल के बारे में बताते समय किन दो तथ्यों का उल्लेख आवश्यक है। तो बल को बताते समय देखिए उसका दिशा भी होता है और उसका परिमाण भी होता है, ठीक है। तो बल के बारे में बताते समय उसका परिमाण और गति की दिशा का उल्लेख आवश्यक है कि वो बल परिमाण है मतलब कितना है, ठीक है, और गति मतलब किस दिशा में है, तो ये आवश्यक है। और पांचवा बोल रहा है समतल पर लुढ़कती गेंद क्यों रुक जाती है। तो देखिए ये घर्षण बल होता है, चूंकि वो स-, वो, वो एक दो, एक, एक वस्तु दूसरे के संपर्क में जा रहा है, ठीक है, तो वहाँ पे घर्षण बल के कारण होगा।
तो समतल बल, समतल पर लुढ़कते गेंद घर्षण के कारण रुक जाती है, घर्षण बल उसके विपरीत दिशा में होता है तो वो रुक जाती है। और सिक्स नंबर में ऊपरी की ओर फेंकी गई गेंद की गति में परिवर्तन किस तर, किस प्रकार के बल के कारण होता है? तो ये गुरुत्व बल, क्योंकि पृथ्वी जो है हर वस्तु का अपनी केंद्र की ओर खींचता है, ये सब आप, ये आप सभी को पता है, ठीक है। तो जब हम लोग ऊपर फेंकेंगे तो एक मतलब एक ऐसा स्थिति आएगा कि तब वो एक जगह से फिर वापस आ जाएगा, ठीक है, ज़मीन पे, क्योंकि वो इसको खींच रहा है, ठीक है। जब तक वहाँ पे बल है तब तक वो ऊपर जा रहा है, ठीक है। ऊपर की ओर फेंकी गई गेंद की गति में परिवर्तन गुरुत्व बल के कारण होता है, ठीक है। और ऐसे जैसे कि अगर फेंका तो वो फर्स्ट टाइम तो काफ़ी स्पीड में होता है, फिर आगे जाकर स्लो भी हो जाता है। तो <coughs> ये बोल रहा है गति में परिवर्तन को बोल रहा है, ठीक है। तो गति में परिवर्तन होता है, ठीक है। कोई भी आप इसको एग्जाम्पल बहुत से ले सकते हैं, कोई भी वस्तु का अगर आप फेंकेंगे तो वो धीरे धीरे उसकी गति कम हो जाती है, तो ये होता है गुरुत्वाकर्षण बल के कारण। सातवां नंबर क्वेश्चन में आपको बोला है कि सूर्य मौसम में जब हम टेरिलीन या पोलिस्टर पॉलिस्टर की कमीज को उतारते हैं तो हमारे शरीर के रोए खड़े हो जाते हैं, ऐसा किस प्रकार के बल के कारण होता है? स्थिर वैद्युत बल के कारण होता है, ठीक है। सूखे मौसम में जब हम लोग टेरिलीन या पॉलिस्टर की कमीजें को उतारते हैं ना, तो उस समय जो रोए होते हैं शरीर के वो खड़े हो जाते हैं, तो ऐसा स्थिर वैद्युत बल के कारण होता है। इसका और भी एग्जाम्पल है जो कि अपने बुक में भी दिया हुआ है और हमने पढ़ाया भी है, ठीक है। जैसे अगर हम लोग कंघी से बाल झाड़ते हैं तो उस समय अगर सूखा बाल होगा तो झाड़ने के बाद तो उसमें घर्षण हो गया, तो अब उस कंघी को अगर हम लोग थोड़ा सा बाल के थोड़ा सा दूर रखें तो वो उसकी ओर अट्रैक्ट होता है, तो वो भी स्थिर वैद्युत बल के कारण होता है। और आठवां नंबर क्वेश्चन बोले लकड़ी के बुरादे से कांटियों को चुनने के लिए किस प्रकार के बल का प्रयोग सुविधाजनक होगा? तो ये आप भी बता सकते हो, चुंबकीय बल से। अगर लकड़ी के बुरादे उसमें कांटियाँ हैं तो उसको चुंबकीय बल से हम लोग अलग कर सकते हैं और काफ़ी आसान भी होगा। तो संकेत में दिया हुआ भी है, तो यहाँ पे लिखेंगे लकड़ी के बुरादे से कांटियों को चुनने के लिए चुंबकीय बल का प्रयोग करना सुविधाजनक होगा और यही आपका आंसर होगा। नाइन नंबर क्वेश्चन में आपसे बोला कि एक औजार बनाते समय कोई लोहार लोहे के लोहे के गर्म टुकड़े को हथौड़े से पीटता है, पीटने के कारण लगने वाला बल लोहे के टुकड़े को किस प्रकार प्रभावित करता है? तो वो उसके आकृति में परिवर्तन लाएगा। अगर वो लोहा है तो, धातु है तो वो तो चूर चूर होगा नहीं, तो लोहे के टुकड़े के आकृति में परिवर्तन होता है। तो एक औजार बनाते समय कोई लोहार लोहे के गर्म टुकड़े को हथौड़े से पीटता है तो वो लोहे के टुकड़े की आकृति में परिवर्तन होता है। दसवां नंबर क्वेश्चन में जो बोल रहा है इसको भी उसी प्रकार से लिख सकते हैं जिस प्रकार से हमने नाइन नंबर को लिखा। तो एक फुलाए हुए गुब्बारे को संश्लिष्ट कपड़े के टुकड़े से रगड़कर एक दीवार पर दबाया गया, ठीक है। यह देखा गया कि गुब्बारे दीवार से चिपक जाता है, तो दीवार तथा गुब्बारे के बीच आकर्षण के लिए उत्तरदायी बल का नाम लिखना है। तो ये संकेत में भी दिया हुआ स्थिर वैद्युत बल होगा, तो यही इसका आंसर होगा। तो आप लोग इसको लिख सकते हैं, एक फुलाए गए गुब्बारे को संश्लिष्ट कपड़े के टुकड़े से रगड़ कर एक दीवार पर दबाया गया है, यह देखा गया है कि गुब्बारे दीवार से यह देखा जाता है, इस प्रकार से भी लिख सकते हैं कि कि गुब्बारे गुब्बारा दीवार से चिपक जाता है। तो दीवार तथा गुब्बारे के बीच आकर्षण के लिए उत्तरदायी बल स्थिर वैद्युत बल है, ठीक है। फिर डायरेक्ट अति लघु है तो इतना लंबा भी नहीं लिखना, कोई दिक्कत भी नहीं है, वैसे लिख भी सकते हैं, ठीक है, ज़्यादा लंबा भी नहीं होगा, वैसे आपकी मर्जी। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, भार की परिभाषा लिखना है। तो भार किसको बोलते हैं? देखो भार और द्रव्यमान में तो अंतर ही है। भार जिससे जिस मतलब जितना बल से वो गुरुत्व बल खींच रहा है ना, उसी को भार बोलते हैं। जिस बल से पृथ्वी किसी वस्तु को अपनी ओर आकर्षित करते है करती है उसे उस वस्तु का भार कहते हैं, ठीक है। लेकिन द्रव्यमान मतलब जो भी वस्तु है एक्चुअल में उसका जो जिस भी पदार्थ का वो बना वो कितना एक्चुअल में, ठीक है, वो उसका द्रव्यमान होता है, मास होता है। लेकिन अगर पृथ्वी तो हर चीज़ को खींच ही रहा है तो जितना भी बल से खींच रहा है वो वस्तु पर डिपेंड करेगा वो कितना बड़ा है उसके अनुसार खींचेगा, तो उसके अनुसार उतना ही बल से वो खींचेगा, गुरुत्व बल तो उस पर डिपेंड करेगा, ठीक है। तो उसी को हम लोग भार कहते हैं। ग्यारह नंबर क्वेश्चन और बारह नंबर क्वेश्चन, भार के दो मात्रकों के नाम लिखें, ठीक है। तो ये भार के दो मात्रक के नाम लिखना है। देखो भार का वैसे एक ही मात्रक होगा स्पेशलिस्ट अगर देखें तो, ठीक है। तो भार का एक मात्रा होता है न्यूटन, ठीक है। लेकिन बट यहाँ पर दो बोला है तो भार वैसे द्रव्यमान को देखें तो एक वजन ही होता है, ठीक है। तो द्रव्यमान का मात्रा किलोग्राम होगा और तथा भार का मात्रक न्यूटन होगा। वैसे इसके जो पूछ रहा है उसके अनुसार इसका आंसर यही होगा, द्रव्यमान का मात्रा किलोग्राम तथा भार का मात्रा न्यूटन होता है, ठीक है, ये होता है। वैसे भार का सिर्फ मात्रा यहाँ पे लिखा हुआ है न्यूटन है, ठीक है। वैसे यहाँ पे दो, वैसे ये भारतीय वन का क्वेश्चन है तो ये थोड़ा सा अटपटा होता है, तो भार के दो मात्राओं के नाम लिखना है। तो यहाँ पे द्रव्यमान का मात्रा किलोग्राम तथा भार का मात्रक न्यूटन होता है, ये आपका आंसर होगा, क्योंकि यहाँ पे एक द्रव्यमान हुआ और एक भार हुआ, ठीक है, दोनों एक्चुअली भारी है, ठीक है। द्रव्यमान जिसको बोलेंगे इस पर गुरुत्वाकर्षण बल का कोई अथी नहीं होता, ठीक है। और द्रव्यमान मतलब जो भी पदार्थ है उसमें एक्चुअली कितना, जो भी वस्तु है उसमें जो जिस पदार्थ से बना हुआ है जितना पदार्थ वो द्रव्यमान है, ठीक है। तो उसका जो होता है किलोग्राम होता है और यहाँ पे भार होता है। अब इसको हम लोग ज़्यादा डिटेल्स में आगे वाले क्लास में पढ़ेंगे, ठीक है। इन सभी को संपर्क क्षेत्रफल से आप क्या समझते हैं? संपर्क क्षेत्रफल मतलब कि दो वस्तु अगर संपर्क में, जैसे ये रहा एक वस्तु, एक वस्तु ये रहा, ठीक है, तो इसका उभयनिष्ठ भाग ये रहा, इतना उभयनिष्ठ भाग रहा है, ये दोनों संपर्क में है, तो ये संपर्क क्षेत्रफल होगा, ये नहीं होगा, इधर वाले जो भी है ये सब नहीं होगा, यानी जितना संपर्क में दोनों है ना कॉमन जो उभयनिष्ठ है, ठीक है, उभयनिष्ठ क्षेत्रफल वही होगा। तो जब दो वस्तु एक दूसरे के संपर्क में रखा जाता है तो उनके वह उभयनिष्ठ भाग जो एक दूसरे के संपर्क में हो उसे संपर्क क्षेत्रफल कहते हैं, ठीक है। तो ये भी हो गया क्लियर कि जब दो वस्तु एक दूसरे के संपर्क में रखा जाता है तो उनके वह उभयनिष्ठ भाग, अभी बताया वह उभयनिष्ठ कॉमन भाग जो एक दूसरे के संपर्क में उसे संपर्क क्षेत्रफल कहते हैं। और यहाँ पे दाब, तो दाब किसे कहते हैं?
तो प्रति एकांक क्षेत्रफल, जैसे ये हमारा क्षेत्रफल, अगर यहाँ पे हम, हम लोग सारा बल यहाँ पे लग रहा है तो ये दाब होगा, ठीक है। प्रति एकांक क्षेत्रफल पर लगाया गया बल प्रति एकांक क्षेत्रफल पे, क्षेत्रफल है उसका एकांक, ठीक है, एकांक क्षेत्रफल पर लगाया गया बल दाब कहलाता है। और दाब का ऐसे मात्रा क्या होता है, तो दाब का ऐसे मात्रा पास्कल है, जिसे हम लोग संक्षेप में पी से निरूपित करते हैं। और प्रणोद क्या है, तो प्रणोद भी एक प्रकार का बोले तो बल है, लंबवत बल। जैसे ये रहा क्षेत्रफल और इस पे अगर हम लोग इस प्रकार से बोतल पार दें, ठीक है, इस प्रकार से, तो ये जो है लंबवत बल है और इसको ये बल ही है एक्चुअली, ठीक है, ये लेकिन लंबवत बल है तो इसको बोलेंगे प्रणोद, ठीक है। और प्रणोद है तो प्रति एकांक ये क्षेत्रफल पे लग रहा है तो इसको हम लोग दाब भी बोल सकते हैं, इसको दाब भी बोल सकते हैं, ठीक है, ये दाब भी है। लेकिन प्रणोद अगर बोला जाए तो लंबवत जो बल लग रहा है ना, ये लंबवत बल लग रहा है, तो ये प्रणोद होगा। अब प्रति एकांक जैसे भी हम लोग डिफिनेशन भी दे सकते हैं इस प्रकार से दाब का कि प्रति एकांक क्षेत्रफल पर, प्रति एकांक क्षेत्रफल पर लगा, लगा प्रणोद, क्योंकि लंबवत बल है, लगा प्रणोद को दाब कहते हैं, ठीक है। तो ये दाब ही है एक्चुअली एक प्रकार से, क्योंकि ये इकाई क्षेत्रफल पर है, ठीक है। तो इसको प्रणोद बल, किसी पृष्ठ या सतह पर लंबवत लगे हुए बल को प्रणोद कहते हैं। और सत्रह वायुमंडल किसे कहते हैं, तो हमारे पृथ्वी के चारों ओर जिस, जिस हर ओर अगर देखेंगे तो ये वायु है, ठीक है। अब जी तो हर ओर से ढकने वाली हवा, इसके आवरण को वायुमंडल कहते हैं, ठीक है। तो जो भी हवा है इसको वायुमंडल कहते हैं, वायु है उसको वायुमंडल कहते हैं। तो पृथ्वी को हर ओर से ढकने वाली हवा के इस आवरण को वायुमंडल कहते हैं, वायुमंडल, ठीक है। तो चलिए ये क्वेश्चन यहाँ पे मतलब कि अतिला को जो है वो ख़त्म हो जाता है और उम्मीद करते हैं आपको सब कुछ यहाँ पे क्लियर हो गया होगा। तो हम लोग देखेंगे अब ना आगे नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट पार्ट में, ठीक है। साथ ही यहाँ पे हम लोग क्वेश्चन आंसर का भी पार्ट लाएंगे और साथ में वहाँ पे रीडिंग का भी पार्ट चल रहा है। वैसे ये ख़त्म कब होगा पता नहीं, लेकिन ये ख़त्म हो गए, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। बाकी सारे जो भी डाउट है वो क्वेश्चन है वो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।